Hello everybody, my name is Paarth Singh. O Saathi का tutorial आ चुका है। यहाँ पे हम गाने में कहाँ कहाँ क्या क्या मुश्किल हरकतें हैं वो देखेंगे, गाने की फील क्या है वो देखेंगे। So let's begin.
सुना सुना देश कहे आ जा रे।
अगर आप भी चाहते हैं कि मेरे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए।
तो ये गाना जो है ये पैथोज है इस गाने में, मतलब पैथोज मतलब होता है कि दर्द भरा और पेनफुल दोनों मिक्स, दर्द भरा और रोमांटिक दोनों मिक्स है। तो स्टार्टिंग में वो बोलता है कि अल्लाह मुझे क्या बना दिया, और उसके बाद फिर तूने क्या बना दिया, मेरे मेरे ज़िंदगी में तो तूफ़ान लेके आया है। और फिर वो ये कहता है कि ओ साथी, इन तूफ़ानों से लड़ने के लिए मुझे तेरी ज़रूरत है। तो ये बेसिकली है कि एक कोई पुकार लगा रहा है, कोई दर्द में है, वो पुकार लगा रहा है। तो जैसे वो पुकार लगाता है, ये गाना ओ साथी से रोमांटिक बन जाता है। और जैसे ही आ, अपनी डिस्क्रिप्शन देता है स्टार्टिंग में स्थायी जो है बेसिकली वो थोड़ा सा पेनफुल लेना है, और उसके बाद जो ओ साथी है वहाँ से थोड़ा सा आप आ, प्यार से उसको साथी को अपने बुला सकते हो। So let's begin. ओ तो एक बार फिर से लिखते हैं। मैंने जो किया है वो अलग किया है अपने कवर में। अगर आपने नहीं देखा है मेरा कवर तो ऊपर कार्ड आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप कवर देख सकते हो। वो ओ आ ठीक है, तो वो इसको आप अलग तरीके से भी गा सकते हो। हाँ हाँ, ये मैंने लिया है, तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो। तो बेसिकली इसको आपको क्या करना है, इसको बस एक एक कण को समझना है कि एक एक नोट्स को कि क्या है एक्चुअली। पहले समझने की जरूरत है, बाद में गाने की जरूरत है। संगीत में हमेशा याद रखिए, किसी भी हरकत को आपको समझना नहीं आए तो आप गा नहीं सकते हो, आपका गला कितना भी तैयार हो। तो हियरिंग स्किल्स होना बहुत ज़रूरी है। ओ ओ आ आ, तो ये इस तरीके से इसको लेना है। थोड़ा सा आप अपनी तरफ से भी लगा सकते हो इसमें, ऐसा कुछ नहीं कि आतिफ की तरह ही लेना है। अल्लाह मुझे दर्द के काबिल बना दिया, तूफान को कश्ती का साहिल बना दिया, बेचैनियां समेट के सारे जहान की, जब कुछ न बन सका तो मेरा दिल बना दिया। तो अल्लाह मुझे दर्द के काबिल बना दिया, तूफान को कश्ती का साहिल बना दिया। जो तूफान है कहीं और, मेरी कश्ती बिल्कुल एक ऐसे पानी में चल रही थी जो बहुत पीसफुल पानी था, मतलब ज़्यादा उसमें उथल पुथल नहीं थी। लेकिन जैसे तूफान को साहिल बना दिया, मतलब तूफान क्या बहुत अच्छा लिखा है जिसने भी लिखा है, मुझे राइटर का नाम याद नहीं, आप नीचे लिखिए। तूफान को कश्ती का साहिल बना दिया, मतलब वो तूफान कहीं हो रहा था साइक्लोन टाइप्स का और उसको कश्ती का साहिल बना दिया। साहिल मतलब होता है किसी नदी का किनारा या समंदर का किनारा। बेसिकली आप समुंदर भी यहाँ पे इस, इस जो कंटेक्स्ट है बोला जा रहा है कि आपने आ, मेरी स्थिर चल रही थी नाव और आपने तूफान वहाँ पे आप ले आए। तो अब वो जो बोल रहा है ओ साथी से लाइन आएगी, ओ साथी तेरे बिना। आतिफ ने विब्रेटो यहाँ पे नहीं लिया है, अगर आप विब्रेटो सही है आता है तो आप विब्रेटो ले सकते हो, नहीं तो आप टाइप कर सकते हो how to sing vibrato by Paarth Singh on YouTube, आपको मिल जाएगा। ओ साथी तेरे बिना, तेरे बिना, थोड़ा विब्रेटो है अगर प्लेन भी रहा, तेरे बिना, मुंह खोल के, हाँ, राही को रा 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 दिखे ना, ओ साथी ओ साथी करके फिर विब्रेटो ही या विब्रेटो ही, तेरे बिना तेरे बिना, बिना बिना पे बा पे जोर दीजिए, तेरे बिना राही साहिल one two three four आ one one two three four, चार है। आ, एक बार फिर से और धीमे करते हैं। आ, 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 ये होगा धुआं धुआं, इसको आप ये भी कर सकते हो, धुआं धुआं जो मैंने अपने गाने में किया है। फॉल्सेटो किसी किसी में नेचुरली होती है, इसमें नहीं होती है, उसके लिए आप एक्सरसाइजेस फॉलो कर सकते हो। फॉल्सेटो का रिसेंटली मेरा लेसन आया था, अगर आपको फॉल्सेटो का लेसन देखना है तो आप ऊपर कार्ड पे क्लिक कर सकते हो, फॉल्सेटो का लेसन का लिंक आ रहा होगा। लेकिन अभी उतना अगर नहीं भी आ रहा तो उसको अभी छोड़िए, जो मेन मेन वीकनेसेस है सूर्य हरकत, उस पर काम करिए। तो इसके आगे जो लाइनें आती हैं वो है, आंखें मूंदे तो जाने किसे ढूंढे। बहुत सिंपल है कि सोया जाए ना, ना पे। अब देखिए यहाँ पे मॉड्यूलेशन करने की जरूरत है आपको, सिंपल लाइनें लग रही हैं लेकिन कि सोया जाए ना, जाए ना से सॉफ्ट में गाया। तो वोकल डायनेमिक्स पे भी मैं बात कर चुका हूं कि वोकल डायनेमिक्स मतलब सॉफ्टनेस और लाउडनेस का क्या रोल है, उसका भी आप लिंक आ रहा होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो आप ऊपर देख लीजिए। अभी कार्ड क्लिक हो रहा होगा, अभी इसी वक्त आ जाओ, हाँ अब आया, ठीक है। कि सोया जाए ना, कि सोया जाए ना, मानो निंदिया पिरोया जाए ना, जाए ना, ना ना ना, ये मुर्की है, ये जाए ना, मानो निंदिया पिरोया जाए ना, पूरा मुंह खोल के पिरोया जाए ना। तो ना मेरी जो टेंडेंसी है singing में वो है विब्रेटो करने की, तो वो मुझे अच्छा लगता है तो मैं अपने हिसाब से करता हूँ। आपको अच्छा लग रहा है तो ही आप डालिए, नहीं तो आपको विब्रेटो ज़्यादा नहीं लगता, अपने हिसाब से गाना देखो, खुद बनने की, खुद का एक मतलब आप, आप जो आपको दिल से पसंद है वो करोगे ना आप, तो आपकी एक स्टाइल बनेगी। मानो निंदिया पिरोया जाए ना, जाए ना, जाए ना, यहाँ पे मींड का भी थोड़ा सा है, जाए जाए ना, ना ना, one two three four, one two three four, one two three, three पे दो नोट्स है, वन टू थ्री फोर, ना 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 जाए ना। उसके बाद फिर लास्ट में वही है, ओ साथी तेरे, ये वेरिएशन है, तेरे बिना राही को राह दिखे ना, साहिल धुआं धुआं, फॉल्स में आप धुआं आप पे फॉल्स है। तो बेसिकली बहुत सिंपल गाना है, थोड़ा सा फील अगर आप लाओगे तो आराम से कर सकते हो। इस गाने में कोई जरूरत नहीं है कि आप हरकत लगाओ भी। देखिए गाने में टेक्निकल होना is not not that important. बहुत सारे ऐसे सिंगर्स हैं जिन्होंने कितने रियलिटी शोज में पार्ट पार्ट लिया है, लेकिन उसके बाद भी वो आ, आज ऊंचे नहीं है, मतलब उतना उतना दिखते नहीं है, just because of he they are technical also. लेकिन अब आप में एक ऐसी बात होनी चाहिए जो दिल तक जाए, मतलब दिल तक जाना इंपॉर्टेंट है, टेक्निकल होना इंपॉर्टेंट नहीं है। दो चीज होती है, एक होता है योद्धा जिसको तलवारबाजी आती है, एक होता है योद्धा जो दिल से तलवारबाजी करता है। तो ये दोनों ही अलग फील्ड्स है, दिल से गाना आना चाहिए और टेक्निकल, ये दोनों ही आप कमांड हासिल करना है, ठीक है। ये दोनों जो होती है इसमें, तो दिल से गाना कोई बताता नहीं कैसे गाते हैं, तो दिल is the major important thing in your life, in your singing life. तो पहली चीज जो होनी चाहिए वो दिल होना चाहिए, बाद में ये सब आना चाहिए। मतलब दिल है तो सब कुछ है, दिल नहीं है तो कितना लाख टेक्निकल आप कर लो, हरकत ये लगा लो वो लगा लो, कुछ नहीं, सब बेकार है, सब बेकार है। ट्रस्ट में मैं स्टेज पे गा चुका हूं, देख चुका हूं, कितना एक्सपीरियंस कर चुका हूं, आप खुद भी देखते हो, आपको खुद नहीं पसंद आएगा, आपको आपको वही लोग पसंद आते हैं। अभी मुझे में कहीं का हिट होने का सबसे आज तक वो जब गाना मैंने पहली बार सुना ना तो वो वो एक्चुअली यहां अंदर तक जाता है गाना। तीजा तेरा रंग था मैं तो जैसे गाने, ये सब यहां अंदर दिल तक जाते हैं, है ना। तो थोड़ा सा दिल पे काम करना ज्यादा जरूरी है। और कहोगे दिल की गायकी क्या होती है? दिल की गायकी के पीछे ऑलरेडी बहुत सारे बना चुका हूं मैं। How to feel the song as a singer आप टाइप टाइप कर सकते हो यूट्यूब पे, नहीं तो ऊपर कार्ड क्लिक क्लिक कर सकते हो। तो ये था यहाँ पे सारा जो ओ साथी का, और इसके साथ ही इसका हारमोनियम या पियानो ट्यूटोरियल भी आएगा तो वो भी हम करते हैं। और दैट्स ऑल. दिल्ली मीटअप है 25 मार्च को, आना मत भूलिएगा, कैनॉट प्लेस। और मैं इसका मीटअप के जानकारी जो है मैं बस जल्दी और डीप में देने वाला हूँ लाइव सेशन में। तो अगर आपको मेरे पर्सनल गाइडेंस सुपरविजन की जरूरत हो तो S dot Parth at the rate Ymail dot com पर नीचे दी गई ईमेल आईडी पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सिर्फ कवर वीडियोज ही नहीं करता हूँ, मैं ट्यूटोरियल्स भी करता रहता हूँ। तो वन वे ट्रैफिक नहीं है इधर कि मेरा ही सुनो मेरा ही सुनो, तो टू वे है। तो thank you, have a nice day.